ये देखो, ये है आपकी एक्सरसाइज की बुक, इसमें आपके सारे क्वेश्चन देखो। क्वेश्चन नंबर वन क्या था, एक नॉर्मल सा पार्ट था जिसमें चार मशीन थी, चार रैंक, चार जॉब से चार मशीन था, अपना नॉर्मल मिनिमाइजेशन वाला प्रॉब्लम दिया था, है ना। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू में क्या दिया था उन लोगों ने, ये भी नॉर्मल वाला क्वेश्चन था, बस यहाँ पे पांच और पांच दिए थे, फाइव वेगन्स एंड फाइव मशीन, ये भी नॉर्मल वाला पार्ट था। बट यहाँ पे ना रिपीटेशन बहुत है, मतलब जो नंबर ऑफ क्वेश्चन जो है वो ऑप्टिमल नहीं आ रहा था, ऑप्टिमैलिटी नहीं आ रही थी, number of lines is equal to number of matrix नहीं था, तो बार बार वही पे दो तीन बार हमने वही प्रोसीजर परफॉर्म किया, ठीक है। परफॉर्म क्या किया था कि हमने जो आ, क्या बोलोगे आप, स्मॉलेस्ट एलिमेंट है जितने भी अनकवर्ड एलिमेंट्स की, उसको पकड़ा, उसको प्लस किया इंटरसेक्शन में, कवर्ड एलिमेंट को एज इट इज लिखा और सारे अनकवर्ड में से वो जो स्मॉलेस्ट एलिमेंट है उसमें से माइनस किया, ठीक है। ये प्रोसीजर करते गए करते गए तब जाके हमारी number of lines is equal to your number of matrix आया। तो यहाँ पे क्वेश्चन वाज सेम, सिर्फ यहाँ पे ऑप्टिमैलिटी के लिए आपको आ, मतलब this question is best if you want to revise in exam, अगर रिविजन करना है तो ऑप्टिमैलिटी टेस्ट अगर अच्छी तरह से नहीं याद हो रहा है तो गाइस एक बार क्वेश्चन नंबर टू परफॉर्म कर लेना। क्वेश्चन नंबर वन करने की इतनी ज़रूरत नहीं रहेगी अगर क्वेश्चन नंबर टू कर लिया तो, ठीक है। फिर क्वेश्चन नंबर फाइव प्रॉफिट्स का था, मैक्सिमाइजेशन का था। तो हमने क्या किया, फर्स्ट स्टेप सिर्फ एक ही स्टेप था, सबसे जो लार्जेस्ट एलिमेंट है ना उसको सबसे माइनस कर लो, सबसे लार्जेस्ट एलिमेंट को सबसे माइनस कर लो, ये हो गया आपका जो मैक्सिमाइजेशन का प्रॉब्लम है वो बन जाएगा आपका मिनिमाइजेशन। डन। क्वेश्चन नंबर फोर देखना जरा, क्वेश्चन नंबर फोर, अच्छा कॉस्ट मैट्रिक्स तो दी है, ठीक है, मतलब क्वेश्चन तो मिनिमाइजेशन दिया है इधर पे, ओके, लेकिन जो मशीन है वो सिर्फ चार दिया है और जो वेकेंट प्लेसेस है वो पांच है, मतलब क्वेश्चन ही बैलेंस नहीं है, number of rows is equal to number of column नहीं है। तो हमने यहाँ पे क्या किया था, हमने एक डमी मशीन यहाँ पे इंसर्ट किया था with zero cost element, clear है। उसके बाद में हमने सारी प्रोसीजर परफॉर्म किया और ये जो रिस्ट्रिक्टेड प्लेसेस है इसे हमने इन्फिनिटी ले लिया, ताकि भाई तुम जो है ना ये एम टू का ए और सॉरी एम थ्री का ए एंड एम टू का सी, ये जो प्लेसेस है ये कभी भी सेलेक्ट ही नहीं होंगे। क्यों? बिकॉज हमने क्वेश्चन मिनिमाइजेशन का है और हमने हाईएस्ट एलिमेंट इन्फिनिटी यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया था, बस दैट्स इट, पूरा क्वेश्चन सेम है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है क्या सब, एवरीवन यहाँ तक क्लियर है आप सभी को? बोल दो फटाफट से। यहाँ तक सारे सबको सारी चीजें क्लियर है। बहुत इजी सा चैप्टर है, बहुत इजी चैप्टर है, ट्रस्ट मी। आपको लगेगा यार कि क्या कंफ्यूजिंग चैप्टर है, बहुत बड़ा सा है या बहुत टेक्निकल है, कुछ भी टेक्निकल नहीं है। एक बार आ गया ना बस काम खत्म, ठीक है। क्वेश्चन टू थ्री फोर करके जाना, ठीक है। अब एक बार आप फटाफट फटाफट से देख लो। क्वेश्चन नंबर फाइव, चार डिस्ट्रिक्ट ए बी सी डी, और क्या बोला है उन्होंने, फोर सेल्समैन है, चार डिस्ट्रिक्ट्स है। After taking into account the capabilities of salesman, nature of districts, the company estimates the profit per day. ये अंदर का जो एलिमेंट है ये प्रॉफिट पर डे है। मतलब ये क्वेश्चन किस कौन सा दिया है, मैक्सिमाइजेशन दिया है। क्या करना है हमें, मिनिमाइजेशन करना है। मैक्सिमाइजेशन को मिनिमाइजेशन कैसे करते हैं, जो मैक्सिमम एलिमेंट है उसको सबसे माइनस कर दो, ठीक है। मैक्सिमम एलिमेंट यहाँ पे क्या दिख रहा है बताओ मुझे, सोलह। इस सोलह को सबसे माइनस कर दो, ये हो जाएगा तुम्हारा मिनिमाइजेशन का प्रॉब्लम। बस आगे बढ़ते जाओ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स एक बार देखो। मैडम आप नहीं करवाओगे, अरे बाबा मैं करवा के दूंगी, चिंता मत करो, बट एक बार बता तो दूं, ठीक है। एक्सरसाइज के हर एक क्वेश्चन इवन इफ रिपीटेड मैं आपको करवा रही हूँ, चिंता मत करो। In the modification of a plant layout, machine one two three four, machine चार मशीन है to be installed in machine shop, okay done. Five vacant places है, चार मशीन है, पांच वेकेंट प्लेसेस है, और उसके बाद में बोल दिया है कि because of limited space machine two can not be placed at C and machine three can not be placed at place है। समझ रहे हो, सिमिलर है ये, एग्जैक्टली सिमिलर है ये आपके क्वेश्चन नंबर फोर की तरह, डिक्टो है, ठीक है। ये जो क्वेश्चन है ये डिक्टो है आपके क्वेश्चन नंबर थ्री की तरह, थ्री ना, यस थ्री, ठीक है। अब देख लो, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पे एक डमी रो इंसर्ट करेंगे, M five zero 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 zero, और यहाँ पे जो ये रिस्ट्रिक्टेड प्लेसेस हैं यहाँ पे हम लोग क्या डाल देंगे, इन्फिनिटी डाल देंगे। क्लियर है एवरीवन, क्लियर है? देख लो आपका exercise seven point one finish, exercise seven point one finish. Yes Arya का डाउट है, ओके जस्ट अ सेकेंड। तो चलो यार आ जाओ फटाफट से। इट मीन्स <coughs> इसका मतलब कि अब आप लोग ये जो क्वेश्चन है ये खुद से कर सकते हो, ठीक है ना। You are capable enough to solve this questions. चलो आ जाओ, फिर भी हम लोग एक बार फटाफट फटाफट से क्वेश्चन नंबर फाइव और क्वेश्चन नंबर सिक्स सॉल्व कर लेंगे। आ जाओ, आपने करना है ये क्वेश्चन, ठीक है। ऑब्वियसली ये question these are repeated question. ये क्वेश्चन है आपका सिमिलर टू your question number three and question number four, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर थ्री से सिमिलर है और ये जो क्वेश्चन नंबर सिक्स है ये सिमिलर है आपका क्वेश्चन नंबर फोर से, ठीक है।
इस तरह से लिख के रखो आपकी बुक में। चलो जी आ जाओ फटाफट से। क्या बोल रहा है? A company has a team of four salesman, चार सेल्समैन है, चार डिस्ट्रिक्ट है, where the company wants to start its business. Okay, after taking into account the capabilities of salesmen and the nature of district, the company estimate that the profit per day in rupees for each salesman in each district. अच्छा, in short profit per day, ये क्या है? ये सारे आपके profit per day. It mean जो क्वेश्चन दिया है वो आपका कौन सा दिया है? मैक्सिमाइजेशन। ओके, हमारा स्टेप नंबर वन क्या था? प्लीज चेक कि क्वेश्चन मिनिमाइजेशन है क्या, क्या क्वेश्चन बैलेंस है और मिनिमाइजेशन है। स्टेप नंबर वन बैलेंस है एंड मिनिमाइजेशन, ये दोनों पार्ट चेक करो। बैलेंस है क्या ये बता दो फटाफट से। यस मैडम बैलेंस है, इधर भी चार है इधर भी चार है, ठीक है। Number of jobs is equal to your number of activities, that is number of rows is equal to your number of columns, ठीक है। हेंस प्रॉब्लम इज बैलेंस्ड। फिर आप देखोगे मिनिमाइजेशन ना, ये मिनिमाइजेशन का क्वेश्चन है ही नहीं, ये तो मैक्सिमाइजेशन का प्रॉब्लम है। तो हम लोग क्या करेंगे, इन सब का हाईएस्ट एलिमेंट ले लो। हाईएस्ट एलिमेंट लेंगे वो आ जाएगा आपका सिक्सटीन। सिक्सटीन को इस पूरे टेबल से, पूरे मैट्रिक्स के हर एक एलिमेंट से माइनस करना है। सिक्सटीन माइनस सिक्सटीन कितना हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। फिर यहाँ पे क्या है, ट्वेल्व माइनस सिक्सटीन माइनस ट्वेल्व करो फटाफट से करो, कितना आ जाएगा? फोर। फिर sixteen minus fifteen one, sixteen minus thirteen three, six, तीन, आ, फिर क्या आ जाएगा यहाँ पे एक, दो, चार, बराबर है एक, यस, पाँच, दो, उसके बाद में पाँच, एक, दो, एक। डन, सिंपल था पार्ट था। अब क्या करेंगे, अब हम लोग रो मिनिमाइजेशन कर लेंगे यार। रो मिनिमाइजेशन मतलब ये जो रो है उसका सबसे स्मॉलेस्ट एलिमेंट ढूंढो। यहाँ तो जीरो है तो एज इट इज जीरो है डियर, तो एज इट इज कॉपी कर लेना। जीरो है तो एज इट इज कॉपी कर लेना। बस बस guys, we have finish your special cases, special cases finish हो गए। वही मैं बताना चाह रही हूँ। Question number three, question number four was the most important part. उसमें सिर्फ एक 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 जो मैंने आपको लास्ट मोमेंट पे जो टेक्निक बताई है वो लिख लो, ठीक है। और मैंने आपको नोट्स में भी प्रोवाइड करके दिया है, बता दी आपको, चिंता मत करो, वापस से करेंगे अपन। स्टार्टिंग में जो थ्योरी दी है ना वहां पे जाके चेकआउट करेंगे, ठीक है। रो मिनिमाइजेशन परफॉर्म किया, फिर यहाँ पे सबसे स्मॉलेस्ट एलिमेंट क्या है, वन है, करो, ये हो जाएगा थ्री, ये हो जाएगा टू, ये हो जाएगा जीरो जीरो। यहाँ पे स्मॉलेस्ट एलिमेंट क्या है, वन है, one minus one zero, one minus one zero, उसके बाद में five minus one four, two minus one one, उसके बाद में यहाँ पे क्या है, वन है, तो two one one zero. Column minimization करना है, एक बार चेक कर लो। कॉलम मिनिमाइजेशन सबसे स्मॉलेस्ट एलिमेंट क्या है, जीरो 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 जीरो, एक नंबर।
Here each column contain zero, हर एक कॉलम जीरो कंटेन करता है। Therefore the matrix obtained by column minimization is same as above matrix. Column minimization का मैट्रिक्स भी सेम है। डन, स्टेप नंबर थ्री हो गया। अब स्टेप नंबर फोर क्या है बताओ मुझे फटाफट से। मतलब यही वाला मैट्रिक्स है, हाँ? यही वाला मैट्रिक्स है। हाँ चलो अब बताओ मुझे स्टेप नंबर फोर क्या है। Draw number of lines is equal to number of matrix. Minimum number of lines draw करनी है to cover all the zeros. ठीक है, अगर वो दोनों number of lines is equal to number of matrix होगा तो हमारा जो क्वेश्चन है वो क्या हो जाएगा, ऑप्टिमल हो जाएगा। चलो आ जाओ चेक करते हैं फटाफट से। हम्म, यहाँ पे क्लियर, अगर हमने लाइन यहाँ ऐसे ड्रॉ किया तो एक ज़ीरो है, यहाँ दो ज़ीरो है, यहाँ दो है, यहाँ एक है। ऐसे किया तो दो है, एक है, एक है, दो है। ओके, तो हमने क्या करना है, हम्म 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 लो अगर मैंने ये दो लाइंस ड्रॉ कर दिए तो अब कितना हो गया, चेकआउट करो एक बार। अब देखो यहाँ एक भी ज़ीरो नहीं है, यहाँ पे एक ज़ीरो है, यहाँ एक ज़ीरो है। ये लो, number of lines is equal to your number of matrix. Number of lines कितनी, एक बार चेक करना जरा, वन टू थ्री एंड फोर, चार लाइंस है एंड चार मैट्रिक्स है। That's it, it means your question is balance. आपका क्वेश्चन क्या है, बैलेंस है। देखो draw minimum number of lines, vertical and horizontal line दोनों में से कुछ भी चलेगा टू कवर ऑल जीरोस। तो फर्स्ट हमने जब ये लाइन ड्रॉ कर लिया, उसके बाद में स्टेप नंबर फाइव ऑप्टिमैलिटी टेस्ट है आपका। Optimality test, number of lines is equal to your number of matrix, दोनों ही चार चार है, मतलब जो क्वेश्चन है वो ऑप्टिमल है। अब क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ असाइनमेंट करना है। डन, चलो आ जाओ असाइनमेंट कर लेते हैं, फटाफट से असाइनमेंट कर लेते हैं। आ जाओ असाइनमेंट। असाइनमेंट में क्या करेंगे हम लोग, ऐसा रो ढूंढो जहाँ पे सिंगल जीरो है। सिंगल जीरो है, यस है, असाइन कर दो। और उसी कॉलम में, वही करस्पॉन्डिंग कॉलम में अगर और कोई जीरो होंगे तो कैंसिल कर देना वापस। यहाँ पे दो जीरो है, यहाँ पे एक जीरो नहीं है। फिर रो थ्री में देखो एक जीरो मिल गया, यस असाइन कर दो। इसी कॉलम में, कॉलम नंबर टू में और कोई जीरो होंगे तो कैंसिल कर देना। जीरो है क्या और कोई नहीं है, ठीक है। रो नंबर थ्री में देखो, रो नंबर फोर सॉरी, ये रहा आपका। अब इसी कॉलम में, फोर्थ वाले कॉलम में अगर और कोई जीरो होगा तो कैंसिल कर देना भाई। चलो अब आ जाओ, अब आ गया ये आपका। तो दीज आर योर असाइनमेंट्स। अब एक बार चेक कर लो, एक भी मशीन किसी को रिपीट तो नहीं हुई है।
डिस्प्लेस वन आपको सेल्समैन को मिल गया है, डिस्ट्रिक्ट टू, डिस्ट्रिक्ट थ्री आपको बी को मिल गया है, टू आपको इसको मिला है, फोर आपको डी को मिला है। डन, ठीक है। अब क्वेश्चन में जाएंगे और ये जो भी प्लेसेस थे ना, इसमें जो भी एलिमेंट होंगे उसको करस्पॉन्डिंगली लिख देंगे, सेल्समैन, डिस्ट्रिक्ट एंड एंड क्या बोलो फटाफट से, एंड प्रॉफिट पर डे, ठीक है। बस इसको लिखना है, दैट्स इट। तो अपना क्या आ जाएगा, सॉल्यूशन क्या आ जाएगा, सिक्सटीन थर्टीन सिक्सटीन थर्टीन नहीं सॉरी सिक्सटीन फिफ्टीन फिफ्टीन, यस हाँ, and last one is your fifteen, ठीक है। चलो आ जाओ, चेक कर लो फटाफट से, वही है सिक्सटीन फिफ्टीन फिफ्टीन है, done. Optimal assignment schedule is as follow, therefore the maximum profit is total करोगे, इनकी टोटल करोगे, this will be coming to your sixty one. Done everyone, clear है। सिमिलर क्वेश्चन था जैसा कि हमने क्वेश्चन नंबर थ्री में किया है, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ आ जाओ, जो एग्जैक्टली सिमिलर है आपके क्वेश्चन नंबर फोर की तरह, बट आ जाओ एक बार वापस से देख लेते हैं। In the modification of a plant layout of a factory, चार न्यू मशीन्स हैं, M one, M two, M three, M four, five vacant places A B C D E, और क्या बोल रहा है, एम टू को आप सी में नहीं रखना, ये रहा एम टू, ये रहा, ये लो इन्फिनिटी डाल दिया। एम थ्री को आपने ए में नहीं रखना, ठीक है, डन। बस बाकी तो कुछ नहीं है, फटाफट से आ जाओ फिर कर लो। अब क्या करोगे, स्टेप नंबर वन, क्या क्वेश्चन बैलेंस है एंड क्या क्वेश्चन मिनिमाइजेशन का है। स्टेप नंबर वन क्या है, क्या क्वेश्चन बैलेंस है। बैलेंस मतलब number of rows is equal to number of columns, ठीक है। नहीं था तो यहाँ पे आपने एक डमी रो इंसर्ट किया जीरो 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 का, डन। अब क्वेश्चन क्या हो गया, बैलेंस हो गया। अब चेकआउट करो मिनिमाइजेशन है क्या, मिनिमाइजेशन वाला क्वेश्चन है क्या, tell me, is your question is of minimization? बोलो पहले ये ये वाले क्वेश्चन पे बोलो। समृद्धि करते हैं हम लोग, वो भी करते हैं, पहले इधर आओ, ठीक है। क्वेश्चन सिक्स चालू, अभी एकदम से उधर जंप नहीं मारेंगे अपन। क्वेश्चन क्या मिनिमाइजेशन का है, कहीं पे कॉस्ट दिख रहा है या प्रॉफिट दिख रहा है, ढूंढो ना क्वेश्चन में। Cost of allocating a machine, मतलब क्वेश्चन क्या है, मिनिमाइजेशन का है, डन।
अब, अब क्या करना है, जो रिस्ट्रिक्टेड प्लेसेस थे उन, उनकी जगह इन्फिनिटी लिख लेना है, दैट्स इट। अब स्टेप नंबर 2, रो मिनिमम परफॉर्म करना है। रो मिनिमम जब से सबसे स्मॉलेस्ट एलिमेंट ले लो और सबको माइनस कर दो, ठीक है। सबसे स्मॉलेस्ट स्मॉलेस्ट एलिमेंट ले लो और माइनस कर दो। ये रो का स्मॉलेस्ट एलिमेंट बी नाइन है, इसका 7 है, इसका 7 है और इसका तो 0 ही है, ये तो एज इट इज आ जाएगा, डन। फिर कॉलम मिनिमाइजेशन परफॉर्म करोगे। कॉलम मिनिमाइजेशन करने के टाइम पे आप देखोगे कि क्योंकि हर एक जो कॉलम है उसमें ऑलरेडी 0 है, देखो हर एक कॉलम में ऑलरेडी 0 आ चुका है, ये देखो ना 0 0 0, ऊपर सब छोड़ दो, तो यही आ जाएगा आपका स्टेप नंबर 3। क्लियर है? अब क्या करना है, इसी सम में स्टेप नंबर 2 में ही आपको नंबर ऑफ लाइंस ड्रॉ करनी है, जैसे ड्रॉ करना है वैसे कर लो। अभी सबसे पहली लाइन तो यही होने वाली है, नो डाउट इन दैट, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे मुझे 5 जीरोज मिल रहे हैं एट अ टाइम। अब यहाँ पे, यहाँ पे 1 0 2 0 1 0 1 0, तो ये 2 0 वाला पहले कवर कर लेते हैं, ठीक है। चलो अब उसके बाद नंबर ऑफ लाइंस आप कैसे भी बना सकते हो, हॉरिजॉन्टली ऑल्सो वर्टिकली ऑल्सो आप कैसे भी बना सकते हो, ठीक है। चलो अब आ जाओ, अब आ जाओ। अब क्या बचा है यहाँ पे, इधर एक ज़ीरो बचा है, यहाँ पे एक भी नहीं है, यहाँ पे भी एक नहीं है, यहाँ पे एक है और एक यहाँ पे है, मतलब आ गए 5 लाइंस, 5 लाइंस आ गए। अरे number of lines is equal to या नंबर ऑफ मैट्रिक्स आ गया है क्या? Yes, number of lines is equal to या number of matrix exactly same है, देख लो, ठीक है। 5 इक्वल टू योर 5। क्वेश्चन क्या है, ऑप्टिमल है, क्या करना है, असाइनमेंट करना है। चलो आ जाओ ऊपर वाले में फटाफट से। अच्छा हम लोग सेकंड वाले स्टेप में क्यों सारी चीजें कर रहे हैं, बिकॉज सेकंड नंबर वाला जो स्टेप है ना वही कॉलम मिनिमाइजेशन का स्टेप है, वही स्टेप ये वाला है, स्टेप नंबर 4 है, ठीक है, इसीलिए हम लोग यहाँ पे असाइनमेंट कर रहे हैं। चलो आ जाओ फटाफट से असाइनमेंट कर लो। ऐसा रो ढूंढो जहाँ पे एक ज़ीरो है, एक ज़ीरो मिल गया मैडम, तो इस कॉलम में और कोई ज़ीरो होंगे तो कैंसिल कर देना। यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे 2 ज़ीरो है, यहाँ पे एक ज़ीरो मिल गया थर्ड रो में, ये कॉलम वाले ज़ीरो कैंसिल हो जाएंगे। यहाँ पे मिल गया, फोर्थ रो में मिल गया एक, फोर्थ कॉलम में कुछ भी ज़ीरो होंगे वो कैंसिल हो जाएंगे, फिफ्थ में नहीं है। चलो अब वापस से चेकआउट करो, वापस से चेक करो, ये देखो सेकेंड रो में मुझे वापस एक सिंगल ज़ीरो मिल गया, तो ये कैंसिल हो जाएगा और ये मिल गया। Done everyone, clear assignment, assignment clear है।
यस, सिंपल सा पार्ट है, कुछ भी टेक्निकल नहीं, छोड़ के नहीं जाना है, ठीक है। चैप्टर को बहुत इजी था चैप्टर था, बिल्कुल छोड़ के नहीं जाएंगे। अच्छा, दिस इज योर बॉक्स, ठीक है, ये बॉक्स है, ये बॉक्स है आपका, ऑल राइट। हाँ, तो ये देखो ये पांचों हो गए, फटाफट से इनको लिख लिया। इधर लिखा मशीन, इधर इधर लिखा लोकेशन, रिस्पेक्टिव प्लेस में जो भी कॉस्ट था, जैसे मैं आपको एम फाइव में दिखाऊंगी ना, एम फाइव तो जीरो ही था, एम फाइव तो जीरो था, ये आपने डमी मशीन क्रिएट की थी, येस और नो, ये डमी क्रिएट किया था, ठीक है। रिस्पेक्टिव प्लेसेस में जो भी कुछ ये था, यहाँ पे जीरो इधर आएगा ना, ठीक है, कहाँ है, हाँ एम फोर में देखो जाके कितना कॉस्ट एलिमेंट है एम फोर में, ये वाले प्लेसमेंट देखो, ये ये इस तरह से देखो एलिमेंट देखो फटाफट से, नाइन नाइन, उसके बाद में क्या हो जाएगा आपका नाइन नाइन, फिर क्या है सबसे लास्ट ट्वेल्व इलेवन, नाइन नाइन ट्वेल्व इलेवन, आ जाओ फटाफट से, ट्वेल्व इलेवन, यहाँ सेवन सेवन क्यों दिया है फिर, ऐसे क्यों दिया, अरे यार क्वेश्चन यही तो है ना, यहीं पे मार्क कर लो ना, नाइन नाइन, ठीक है, ये लास्ट वाला तो ज़ीरो हो गया, ओके नाइन नाइन ज़ीरो, फिर ये हो गया है सेवन, ये हो गया आपका सेवन, तो नाइन नाइन ज़ीरो सेवन सेवन ये होना चाहिए, नाइन नाइन ज़ीरो सेवन सेवन है, यस। उन लोग ने क्या कर दिया, उन लोग ने ज़ीरो वाले को लास्ट में लिख लिया, line nine nine seven seven, done everyone. Total कर लो, ये आ गया आपका मिनिमम कॉस्ट। एक नोट लिखना मत भूलना क्योंकि डमी मशीन था। Note that no machine will be installed at location C, कोई भी मशीन लोकेशन सी पे इंस्टॉल नहीं होगी since it get dummy machine M five, ठीक है, क्लियर है। एग्जैक्टली सिमिलर था ये आपके क्वेश्चन नंबर फोर से। चलो अब आ जाओ फटाफट से। तो here we have finish your exercise seven point one, but let me show you the special cases जो मैंने आपको दे दिया। अच्छा, कई बार ना ऐसा भी होता है कि आप लोगों को ये पूछा जाता है, स्टेप्स पूछे जाते हैं, ठीक है। हंगेरियन मेथड के कई बार ऐसा होता है कि कई एग्जाम एग्जाम में हंगेरियन मेथड पूछा जाता है। तो कई स्टेप्स क्लियर है। पहला स्टेप क्या था बता दो मुझे फटाफट से। First step, step number one, question क्या है चेक कर लो फटाफट से। क्वेश्चन बैलेंस है क्या, मिनिमाइजेशन है, डन। बैलेंस क्या आप बोलोगे, number of resources number of activities है, तो आप बोलोगे क्वेश्चन बैलेंस है। प्रॉब्लम मिनिमाइजेशन का है, yes, step number one done. Step number two row minimum, step number three column minimum, उसके बाद में नंबर ऑफ लाइंस ड्रॉ करने का, minimum number of line to cover all zero. Step number five में ऑप्टिमल सॉल्यूशन देखने का, मतलब number of lines is equal to number of matrix.
ऑप्टिमैलिटी टेस्ट करो, यहाँ पे ऑप्टिमैलिटी टेस्ट करो, that is number of lines equal to number of matrix, ये एक बार चेक कर लो। उसके बाद में अगर नहीं है तो क्या करेंगे, जितने भी अनकवर्ड एलिमेंट्स थे उसमें से छोटा सा एलिमेंट एक उठाएंगे, सबसे माइनस करेंगे, सारे अनकवर्ड एलिमेंट्स में माइनस करेंगे, इंटरसेक्शन में जाके प्लस कर देने का और कवर्ड एलिमेंट को एज इट इज लिखने का। वही चीज़ें लिख कर दी है यहाँ पे, and write covered elements as it is, ठीक है। फिर नहीं हुआ, अभी भी ऑप्टिमैलिटी टेस्ट परफॉर्म किया, नहीं हुआ, number of lines is equal to your number of matrix, your bad luck, bad luck, ठीक है। अगर फिर भी नहीं हुआ है, वापस से जाओ स्टेप नंबर सिक्स, वापस से परफॉर्म करो, फिर नंबर ऑफ लाइंस ड्रॉ करो, सिक्स और सेवन वाले स्टेप वापस से परफॉर्म करो। ओके डन, मैडम इक्वल आ गया, बस फिर उसमें फटाफट से असाइनमेंट कर दो, ये जो बॉक्स वाला मेथड है दैट्स इट, ठीक है। ऑप्टिमल असाइनमेंट शेड्यूल बनाओ to assigned zeros, assigned zeros में ऑप्टिमल वहां पे जो कॉस्ट एलिमेंट है तो कॉस्ट एलिमेंट लिख दो, प्रॉफिट एलिमेंट है तो प्रॉफिट एलिमेंट लिख दो, एंड ऑप्टिमल कॉस्ट निकाल लो by adding the cost to at the assigned point, and सारे जितने भी कॉस्ट आए हैं उनको ऐड करके लिखो, जितना भी प्रॉफिट्स आया है in case of maximisation problem, जितना भी प्रॉफिट है उसको ऐड करके लिखो। मुझे बता दो अगर आपको हंगेरियन मेथड लिखने के लिए आया एग्जाम में तो लिख पाएंगे? In case, in case, in case अगर एग्जाम में हंगेरियन मेथड लिखने के लिए आया तो लिख पाएंगे every one of you? Yes, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। स्टेप वन बोलो फटाफट से, balance minimisation, step two row minimum, step three column minimum, step four अरे वो number of line number of matrix equal है क्या, चलेगा, ऑप्टिमैलिटी टेस्ट डन। फिर तो असाइनमेंट ही कर दो, नहीं है तो वो अनकवर्ड एलिमेंट्स वाला किस्सा पूरा डन। ओके चलो अब आ जाओ ये स्पेशल केसेस फटाफट से, अब आपको समझेगा कि एग्जैक्टली किया क्या है। पहला केस है आपका मैक्सिमाइजेशन ऑब्जेक्टिव। जैसे फॉर एग्जांपल आपको कई बार असाइनमेंट दिया जाता है मैक्स प्रॉफिट का, प्रोडक्शन का, तो आपका एम क्या रहता है वहां पे, मैक्सिमाइजेशन रहता है। वो लोग बोलते नहीं है, वो लोग सिर्फ ये दो वर्ड इंट्रोड्यूस कर देंगे, वो आपको ये क्लियरली नहीं बोलेंगे कि क्वेश्चन मैक्सिमाइजेशन का है, नहीं बोला जाएगा, सिर्फ बोला जाएगा प्रॉफिट का है, प्रॉफिट दे दिए या प्रोडक्शन दे दिया है। हमें समझना है कि वो मैक्सिमाइजेशन, ऑब्वियसली हमारा एम क्या है, एलपीपी अभी किया है, प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करो, प्रोडक्शन को मैक्सिमाइज करो, डन। ठीक है, इस केस में क्या करोगे, सबसे लार्जेस्ट एलिमेंट को क्या करोगे, सारे एलिमेंट से सब्सट्रैक्ट कर लोगे, दैट्स इट। बाकी पूरा question as it is continue, ठीक है, बस।
ऑल्टरनेटिवली इसको मल्टीप्लाई भी कर सकते हो आप माइनस वन से, बट वो लॉन्ग प्रोसीजर हो जाएगा, तो ये है हमारा शॉर्टकट वाला, ठीक है। एंड आपके टेक्स्ट बुक्स में भी यही मेथड फॉलो किया। अनबैलेंस असाइनमेंट, बैलेंस अनबैलेंस है, अनबैलेंस है तो क्या करेंगे, एक डमी रो या डमी कॉलम, जो भी, अगर रो अनबैलेंस है तो रो में डमी, अगर कॉलम कम है तो कॉलम में डमी। क्लियर? ये देखो, बाय एडिंग डमी जॉब्स और फैसिलिटीज विद जीरो कॉस्ट एलिमेंट, ताकि जो रिजल्टिंग मैट्रिक्स आ जाए वो स्क्वायर मैट्रिक्स आ जाए, इधर भी चार रोज हो जाए, इधर भी चार कॉलम्स आ जाए। क्लियर है? एक स्क्वायर मैट्रिक्स बनना चाहिए। ये समझा क्या? फटाफट से बता दो। सेकेंड असाइनमेंट समझा? अनबैलेंस वाला पार्ट है यार, जो अपन ने एक ही क्वेश्चन में दोनों कर लिया था। क्वेश्चन नंबर फोर में अपन ने अनबैलेंस और रिस्ट्रिक्टेड असाइनमेंट दोनों कर लिया था, ठीक है। रिस्ट्रिक्टेड असाइनमेंट क्या बोलता है पता है आपको, कि पर्टिकुलर जो एरिया है ना, पर्टिकुलर प्लेस, ये मशीन को नहीं दिया जा सकता। तो क्या करोगे, infinity, infinity, very high cost element डाल दो यहाँ पे, सबसे हाई कॉस्ट एलिमेंट डाल दो ताकि वो कभी जिंदगी में सेलेक्ट ही नहीं होगा। तुम्हारा क्वेश्चन ये हंगेरियन मेथड का फॉलो होता है मिनिमाइजेशन के केस में, मिनिमाइजेशन के केस में, लेकिन अगर सबसे हाईएस्ट कॉस्ट डाल दिया तो, तो कभी सेलेक्ट ही नहीं होना है, तो हमने इन्फिनिटी डाल दिया। इन्फिनिटी से तुम माइनस टेन करो तो भी इन्फिनिटी आएगा, माइनस वन करो तो भी इन्फिनिटी आएगा, माइनस सिक्सटी टू किया तो भी इन्फिनिटी आएगा। अरे समझ में आ रहा है या नहीं? डन, क्लियर। ये दोनों टाइप आपके क्वेश्चन नंबर थ्री में कवर्ड है, एक ही क्वेश्चन में दोनों चीजें कवर्ड है, ठीक है। तो वो देख लेना, सॉरी ये दोनों। हम्म, अब, अब बात आती है मल्टीपल अगर ऑप्टिमल सॉल्यूशन आता है तो हम लोग क्या करते हैं मुझे बताओ। Alternate multiple optimal solution exists in an assignment problem when the final assignment matrix contains more than required number of zero elements. अरे तो क्या करते हैं, असाइनमेंट करते हैं, असाइनमेंट करते हैं और अगर इसी में ही, इसी कॉलम में और जीरोस है तो उसे कैंसिल करते हैं। दैट्स इट, कुछ नहीं है वो, इसको तो काट ही दो, काट ही दो, ये ऑलरेडी हमने कर लिया है, सारे क्वेश्चन में कर लिया। डन, क्लियर है। So guys we have finish, we have covered your every special cases and tomorrow we will be starting with your sequencing, ठीक है, डन। चलो अभी एक बार फटाफट से ना थोड़ा सा लुक मार लो आप आपके, अ, इसमें मिसलेनियस एक्सरसाइज के क्वेश्चन में, सो दैट आप आज ये सॉल्व कर सकते हो। मिसलेनियस एक्सरसाइज के क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हो खुद से। आ जाओ फटाफट से चेकआउट करते हैं, वहाँ पे कुछ नया क्वेश्चन तो नहीं दिया। ये रहा, यहाँ से शुरू हो रहा है आपका मिसलेनियस एक्सरसाइज सेवन, ठीक है। यहाँ पे बहुत बेहतरीन चीज़ उन्होंने इस बार ये करी है कि असाइनमेंट से रिलेटेड जितने क्वेश्चन थे उनको उन लोगों ने पार्ट वन में डाल दिया और Sequencing से रिलेटेड जितने क्वेश्चन थे उन लोगों को उन्होंने पार्ट टू में डाल दिया। Assignment part one, sequencing part two रे भाई, समझ में आया? ओके, ये 27 इधर है। हम्म, देखो फटाफट से, चार सबॉर्डिनेट है, चार टास्क है। उसके बाद में क्या बोल रहा है, the subordinates differ in efficiency and the task differ in intrinsic difficulty. The estimate of the time each man would take to perform each task. Question क्या है मुझे बताना, ये क्या है गाइस, ये एलिमेंट्स क्या है, टाइम है, ठीक है, नंबर ऑफ आवर्स है। तो आप क्या बोलोगे, how should the task be allocated one to a man so as to minimize the total number of man hours. अभी कंपनी के केस से आप बात करोगे तो कंपनी तो यही चाहेगी ना, क्योंकि कंपनी को पर आवर बेसिस पे आपको पेमेंट करना होता है, ठीक है। अगर कोई लेबर कंपनी के पास में जॉब कर रहा है तो उसे हम लोग, हमें पर घंटे का पेमेंट करना होता है, ठीक है, पर आवर पेमेंट होता है। तो कंपनी तो ये चाहेगी ना कि उनके मैन आवर्स कम से कम हो, यस और नो, डन। तो मैन आवर्स को क्या करना है, यहाँ पे बोल दिया, क्लियरली बोल दिया है। अगर नहीं समझ में आ रहा था तो भी क्लियरली उन्होंने बोल दिया कि मिनिमाइज कर दो टोटल मैन आवर्स को। मतलब क्वेश्चन क्या है, स्टेप नंबर वन दे बता दो मुझे फटाफट से, स्टेप नंबर वन बताओ, क्या बैलेंस है एंड मिनिमाइजेशन है, बताओ। बैलेंस है, चार और चार है, number of resources is equal to number of activities, yes है। और, uh, क्या मिनिमाइजेशन का क्वेश्चन है, यस। फिर क्या करोगे, पूरा प्रोसीजर वही, रो मिनिमम कॉलम मिनिमम, ठीक है, उसके बाद में नंबर ऑफ लाइंस, उसके बाद में आप देखोगे कि number of lines is equal to number of matrix, हाँ जी, मतलब ऑप्टिमल सॉल्यूशन है, ठीक है। फिर आप क्या बोलोगे, असाइनमेंट कर दोगे आप, दैट्स इट। एंड यहाँ पे लास्ट में लिख दोगे total minimum time 37 hours, done. Question number one simple था आपके क्वेश्चन नंबर वन की तरह, ठीक है। आपके जो एक्सरसाइज का 7.1 का जो क्वेश्चन नंबर वन था एग्जैक्टली सेम है, क्लियर है। क्वेश्चन नंबर टू में देखो, यहाँ पे, यहाँ पे A B C D E है, यहाँ पे भी ये है, ठीक है। मैडम क्या ये एक्सरसाइज है क्वेश्चन नंबर टू की तरह है, गाइज आई डोंट नो, आपको आप सॉल्व करो। वो नंबर ऑफ टाइम्स जो उन्होंने बोला था ना, ऑप्टिमैलिटी टेस्ट नहीं आ रहा था, तो हम लोग बार बार एक अनकवर्ड एलिमेंट स्मॉलेस्ट ले रहे थे और सबसे माइनस कर रहे थे, ठीक है, हो सकता है, ठीक है, सॉल्व करोगे तो पता चल जाएगा। A dairy plant has five milk tankers, पांच मिल्क टैंकर्स है। These milk tankers are used on a five delivery routes. The distance in kilometers between the dairy plant and delivery routes are given in the following matrix. Okay, distances दे दिए हैं, डिस्टेंसेस। तो हमारा मेन वर्क क्या है, बोल दिया उन्होंने मिनिमाइज करो डिस्टेंस को। सिंपल सा पार्ट है। अगर स्टेप नंबर वन क्लियर है तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। क्वेश्चन बैलेंस है, क्वेश्चन बैलेंस है एंड मिनिमाइजेशन का है क्या, ये बता दो। Tell me everyone. Step number one आता है, बैलेंस है one two three four five, one two three four five, ठीक है। मिनिमाइजेशन है, <coughs> हाँ जी है। Step number two, row minimum, column minimum, उसके बाद में आप क्या करोगे, नंबर ऑफ लाइंस ड्रॉ करोगे, equal to number of matrix होना चाहिए। अगर ये भी सेम होगा तो आप क्या बोलोगे, असाइनमेंट कर दोगे, लास्ट पॉइंट में असाइनमेंट कर दोगे और असाइनमेंट शेड्यूल प्रिपेयर कर देना, that's it, done everyone. Assignment पता है ना, वो बॉक्स बनाने का जीरो को, और बाकी उसी कॉलम में कुछ जीरोस होंगे तो कैंसिल कर देने का। क्लियर? एग्जैक्टली सेम क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर थ्री में आ जाओ। Solve the following assignment to maximise sales. लो रे भाई, आ गया मैक्सिमाइजेशन का क्वेश्चन, ठीक है, एग्जैक्टली क्वेश्चन नंबर थ्री की तरह, क्वेश्चन नंबर थ्री नहीं, क्वेश्चन नंबर फोर की तरह, ठीक है, एक्सरसाइज के क्वेश्चन नंबर फोर की तरह, ठीक है। चलो आ जाओ, यहाँ पे क्यों, क्योंकि one two three four five and यहाँ पे सिर्फ चार है, तो हम यहाँ पे ई इंसर्ट करेंगे जिससे हम लोग जीरो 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 डालने वाले हैं, ठीक है। फर्स्ट थिंग, अब ये क्वेश्चन बैलेंस हुआ और अब ये मैक्सिमाइजेशन वाला जो क्वेश्चन है उसको मिनिमाइजेशन करने का, मिनिमाइजेशन करोगे तो सबसे हाईएस्ट एलिमेंट कौन सा है, अठारह या उन्नीस? उन्नीस, यस और नो? सबसे हाईएस्ट वही था, सबसे लार्जेस्ट एलिमेंट नाइनटीन था, सबसे माइनस किया, एक रो इंसर्ट किया, क्वेश्चन बैलेंस हो गया। अब तो कोई दिक्कत ही नहीं है। अगर स्टेप नंबर वन फुलफिल हो जाता है, स्टेप नंबर वन क्वेश्चन बैलेंस है और मिनिमाइजेशन हो गया, तो सारे स्टेप सेम है। Row minimum, column minimum, number of lines draw करने का, क्या वो नंबर ऑफ मैट्रिक्स है वो चेक करो, बार बार बोलो, बार बार बोलो, आप ही को लर्न होगा स्टेप्स, आपको कोई कंफ्यूजन ही नहीं होगा। अच्छा, उसके बाद में अगर सेम है तो असाइनमेंट कर दो। मैडम सेम नहीं है, सेम नहीं है तो क्या करोगे, जितने भी अनकवर्ड एलिमेंट्स है उसमें से सबसे छोटा एलिमेंट लेने का और उसको सारे अनकवर्ड एलिमेंट से माइनस करना, इंटरसेक्शन में जाके प्लस करना, और कवर्ड एलिमेंट जो लाइन के नीचे छुप गए हैं, जो एलिमेंट लाइन के नीचे छुप गए हैं उसको एज इट इज लिखने का। क्लियर एवरीवन? वापस ये नंबर ऑफ लाइंस वाला पार्ट ड्रॉ कर लो। डन। क्वेश्चन नंबर फोर गाइस एग्जैक्टली सेम है, ठीक है।
एक्सरसाइज के सारे क्वेश्चन सेम होते हैं, बट फिर भी हम लोग एक बार क्रॉस चेक करें कि गलती से भी कुछ एक नया क्वेश्चन ना रह जाए, ठीक है। अगेन देख लो, मैक्सिमाइज सेल्स है। अच्छा, यहाँ पे यहाँ पाँच है लेकिन यहाँ पे चार है, तो हम लोग क्या करेंगे, आर एस टी एक ड्रॉ करेंगे, यहाँ पे जीरो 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 जीरो। समझ में आ रहा है? ये क्वेश्चन को थोड़ा सा एक बार देख कर जाना, ये वाला क्वेश्चन एक बार देख के जाना। अरे तुम अभी तक आ, क्या बोलते हैं, डमी रो इंसर्ट करते थे ना, यहाँ पे आपने डमी कॉलम इंसर्ट किया, दैट्स इट, बाकी पूरा क्वेश्चन सेम है। हाईएस्ट एलिमेंट ढूंढो यहाँ पे, क्योंकि मैक्सिमाइज है। हाईएस्ट मेरे को थर्टी नाइन दिख रहा है, आप देखो थोड़ा सा, कहीं अपन गलतियां तो नहीं कर रहे हैं। नहीं, थर्टी नाइन है। इस थर्टी नाइन को सबसे माइनस करोगे, यहाँ पे जीरो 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 इंसर्ट करोगे, दैट्स इट। फिर रो मिनिमम परफॉर्म करोगे, कॉलम मिनिमम परफॉर्म करोगे, फिर चेक करोगे number of lines, number of matrix है क्या, तो आप चेक करोगे यहाँ पे आ रहा है नम step four minimum number of lines चार है और नंबर ऑफ मैट्रिक्स पाँच है, तो वापस से वही अनकवर्ड एलिमेंट वाला परफॉर्म करोगे, ठीक है, फिर से वही चीज़ है। अब यहाँ पे सेम आ गया, अब क्या करोगे, असाइनमेंट करोगे, that's it, question assignment schedule बनाओगे, खत्म, डन। क्वेश्चन नंबर फाइव देख लो एक बार, एग्जैक्टली सेम है, एग्जैक्टली सेम है। अब इन्होंने यहाँ और यहाँ दिया है, इन्फिनिटी डालो और क्वेश्चन को सॉल्व करो, इन्फिनिटी डालो, क्वेश्चन को सॉल्व करो, क्वेश्चन बैलेंस है, क्वेश्चन बैलेंस है, ठीक है, बैलेंस का कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, और ये कॉस्ट दे दिया है तो क्वेश्चन मिनिमाइजेशन भी है। स्टेप नंबर वन क्लियर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, एज इट इज प्रोसीड करो। स्टेप नंबर वन अगर क्लियर है तो एज इट इज प्रोसीड करो डियर। और हाँ, एक चीज ध्यान रखना, इन्फिनिटी से कुछ भी चीज प्लस करोगे माइनस करोगे तो इन्फिनिटी ही आएगा, रो मिनिमम में इन्फिनिटी ही आएगा, कॉलम मिनिमम में भी इन्फिनिटी ही आएगा, बस दैट्स इट। और जब एक बार इन्फिनिटी बोल दिया तो ये जो एलिमेंट है ना, ये जो प्लेसेस है कभी भी सेलेक्ट नहीं होंगे, ठीक है, ये एलिमेंट्स कभी भी सेलेक्ट नहीं होंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लो एक बार। A chartered accountant firm has accepted five new cases, पांच नए केसेस इन्होंने एक्सेप्ट किए, done. The estimated number of days required by each of their five employees for each case are given below, where dash means that particular employee cannot be assigned particular case. Okay, dash नहीं लिखने का, अपन ने फटाफट से जाके इन्फिनिटी लिख देने का। Determine the optimal assignment, okay, of the of cases of the employees so that number of days required to complete this five cases will be minimum. Total number of days आपको कम से कम चाहिए ऑब्वियसली। क्वेश्चन बैलेंस है क्या चेक करो, इधर पांच इधर पांच है, फटाफट से बताओ क्वेश्चन बैलेंस है क्या एंड मिनिमम है। अगर स्टेप नंबर वन डन है तो आगे का पूरा स्टोरी आपको पता है। Question number six, yes everyone, सिंपल था ना, कुछ भी नहीं है, ठीक है। ओके, क्वेश्चन नंबर सिक्स, बस गाइज लास्ट हो गया, खत्म हो गया। अब इसके बाद से आप लोगों का पार्ट टू है, ठीक है, जहां से हम लोग Sequencing करेंगे। ये Sequencing के मिसलेनियस क्वेश्चन है। मेक श्योर आज के आज ही ये क्वेश्चन चेक करो, ठीक है, फटाफट से खुद से सॉल्व करो। एक बार प्रैक्टिस हो जाने दो, एक बार प्रैक्टिस कर लो, बार बार नहीं करना पड़ेगा। बाद में सिर्फ दो क्वेश्चन मार्क करना, question number three, question number four and question two, two three four कर लिया ना तो ये चैप्टर डन, असाइनमेंट डन हो गया आपका, ठीक है। क्वेश्चन टू थ्री फोर इस, इस चैप्टर के लिए, असाइनमेंट के लिए टू थ्री फोर मार्क कर लो। एग्जाम मोमेंट पे सिर्फ उतना ही देखा, मोर देन इनफ है, डन। बट एक बार आज मिसलेनियस एक्सरसाइज के क्वेश्चन सॉल्व कर लो, ठीक है। तो कल से हम लोग स्टार्ट करेंगे sequencing, right. Okay, तो guys will stop till here, इसके आगे का कल कंटिन्यू करेंगे। तब तक के लिए अलविदा। Yes, bye bye everyone, take care, bye bye, bye bye.